हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with Priya में। आज हम सीटेट के पेपर सेकंड के सोशल स्टडी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। आप अपने आंसर मैच करा लीजिए, कौन से आंसर कितने आपने स्कोर किए हैं और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमारा पहला क्वेश्चन है थर्टी वन नंबर, समताप मंडल की परिस्थितियाँ हवाई जहाज़ उड़ाने के लिए आदर्श होती हैं, सही कारण का चयन कीजिए। इसका आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर टू, बादलों एवं मौसम संबंधी घटनाओं से मुक्त होना। अगला हमारा है, निम्नलिखित में से यातायात का कौन सा साधन अधिक दूरी में भारी व बड़े आकार वाले सामानों को ढोने के लिए सबसे सस्ता है? तो वह है जलमार्ग, option number one, thirty three का ऑप्शन नंबर वन। हमारा अगला क्वेश्चन है थर्टी थ्री, अपने पर्यावरण को बचाने के लिए जिस प्रकार के संसाधनों का हमें अधिक उपयोग करना चाहिए वह सुझाइए। तो हमें कौन से साधनों का उपयोग करना चाहिए? ऑप्शन नंबर फोर, नवीकरणीय संसाधनों का। हमारा अगला question thirty four, Gulf Stream गर्म महासागरीय जलधारा है क्योंकि ये थर्टी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री भूमध्य रेखा के निकट उत्पन्न होती है। हमारा अगला प्रश्न है थर्टी फाइव, निम्नलिखित युगल युगलों का सही मिलान करना है आपको और नीचे कूट दिया हुआ है उसी से मैच करा के ऑप्शन आपको बताना है। थर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर थ्री सही है, थर्टी फाइव का थ्री, ए का तीसरा समताप मंडल, बी का फोर रेडियो प्रेषण, मौसम संबंधी घटनाएँ, हम्म, इसका ये तो नहीं लग रहा है, रुकिए एक बार चेक करना है। यही थर्टी फाइव का थ्री ही सही आंसर है। ओजोन परत ए का तीसरा है समताप मंडल, रेडियो प्रेषण ये चौथे में आएगा, मौसम संबंधी घटनाएँ सी का वन और पतली वायु बहिर्मंडल। अगला हमारा क्वेश्चन है थर्टी सिक्स नंबर, निम्नलिखित कथनों में से ऊर्जा संसाधनों पर असत्य कथन का चयन कीजिए। थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर टू सही है, ज्वारीय ऊर्जा समाप्य होती है, यही असत्य है। अगला हमारा क्वेश्चन है, अक्षांशों के बारे में निकले निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और निम्नलिखित में से कौन सा सही है। आपको थर्टी सेवन का ये बताना है इसमें से कौन सा सही है। थर्टी सेवन का ऑप्शन नंबर फोर, मकर रेखा दक्षिणी गोलार्ध से होकर गुजरती है, ये सही है। थर्टी सेवन का फोर। अगला है थर्टी एट, तटीय क्षेत्रों में समुद्री गुफाएँ बनती हैं, समुद्री गुफाओं के निर्माण के लिए उपयुक्त कारण का चयन करना है। तो यह तरंगों द्वारा, ऑप्शन नंबर वन, तरंगों द्वारा अपरदन एवं निक्षेपण से बनती हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नाइन नंबर, ग्रीनविच, यदि ग्रीनविच याम्योत्तर समय दोपहर के बारह बजे का है तो फोर्टी फाइव डिग्री पूर्व देशांतर पर क्या समय होगा? थर्टी नाइन का ऑप्शन नंबर फोर, तीन बजे अपराह्न। नेक्स्ट क्वेश्चन है चालीस नंबर, निम्नलिखित में से ग्लोब के बारे में सही कथनों का चयन कीजिए। फोर्टी, ऑप्शन नंबर फोर्टी का three option A B C तीनों सही है। ग्लोब पर अक्षांश और देशांतर खींचे गए हैं, ये अपने अक्ष पर झुकी हुई अवस्था में या पृथ्वी का वास्तविक प्रतिरूप है। फोर्टी का थ्री ऑप्शन। अगला है हमारा फोर्टी वन, स्थान परिवर्तन से प्राकृतिक वनस्पति में भी परिवर्तन होता है। फोर्टी वन, सदाबहार वृक्ष भूमध्यवर्ती प्रदेश के समीप ही क्यों उगते हैं? ये क्यों उगते हैं? क्योंकि यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर्टी वन का फोर, भारी वर्षा और उच्च तापमान होता है। अगला है, ग्लोब को दो बराबर भागों में बांटने के लिए खींची गई काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं? फोर्टी टू का ऑप्शन नंबर वन, विषुवत रेखा कहते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग निम्नलिखित युगलों का मिलान कीजिए, इसमें भी मिलाना है। फोर्टी थ्री फोर्टी थ्री का ऑप्शन नंबर फोर, ए को थ्री से मिलाना है और बी को फोर से, सी का सेकंड और आप इसको मैच करा लेना, फोर्टी थ्री का फोर ऑप्शन सही है, फोर्टी थ्री का फोर। अगला फोर्टी फोर, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन कीजिए। अभी कथन है, संघीय व्यवस्था भारत में सांस्कृतिक विविधताओं की आवश्यकताओं तथा मांगों का पालन करती है। तर्क यह है कि यह देश में अभिशासित के बहुलित चरण स्थापित करती है। फोर्टी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री सही है, ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। अगला है फोर्टी फाइव, किसी के किसी के प्रति पूर्वाग्रही होने का क्या अर्थ है? Forty five option number one, A C और डी। पूर्वाग्रही होने का ये उन्हें नकारात्मक रूप से देखना, जो लोग भिन्न हैं उनका आदर अनादर करना, समूह के सदस्यों के विरुद्ध भेदभाव करना, यही है फोर्टी फाइव का ऑप्शन नंबर वन। अगला है, एक कक्षा गतिविधि का समय शिक्षक ने विद्यार्थियों से आदिवासियों जैसी दिखने वाली गुड़िया का चयन करने के लिए कहा। अधिकांश विद्यार्थियों ने रंग बिरंगे कपड़े सिर पर पहने हुई मुकुट लगाए और नृत्य वाली गुड़िया उठा ली। यह व्यवहार क्या दिखाता है? फोर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर फोर, रूढ़िवादिता। हमारा अगला क्वेश्चन है फोर्टी सेवन, एक ऑफिस जाने वाली महिला, एक ऑफिस जाने वाली महिला जिसे वेतन और सम्मान मिलता है द्वारा संपादित ऑफिस संबंधी काम की तुलना में घरेलू महिला द्वारा निष्पादित काम अनदेखा तथा अदत्त जाता है। इसके पीछे के संभाव्य कारण की जांच कीजिए। तो फोर्टी सेवन का ऑप्शन का फोर्टी सेवन का थ्री होगा, घरेलू काम का अवमूल्यन।
अगला है, भारतीय नागरिकों को अनुदत्त किस मौलिक अधिकार की परिधि के अंतर्गत सर्वोच्च न्यायालय ने भोजन के अधिकार, निजता के अधिकार तथा प्रदूषण मुक्त जल एवं वायु के अधिकार की व्याख्या की है? फोर्टी एट का ऑप्शन नंबर फोर, अनुच्छेद ट्वेंटी वन। फोर्टी एट का ऑप्शन नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी व्यक्ति फोर्टी नाइन, सभी व्यक्ति कानून की दृष्टि से समान है, वाक्य का अर्थ। इसमें आपको ऑप्शन फोर्टी नाइन का है वन, ए, बी और डी। सभी नागरिकों को अपने सामाजिक आर्थिक स्तर के अनपेक्ष समान कानून का पालन करना होगा। यह समस्त नागरिकों के लिए निष्पक्ष अवसर तथा गौरवमय जीवन सुनिश्चित करता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय धर्मनिरपेक्षता अमेरिकी धर्मनिरपेक्षता से भिन्न है। दोनों के बीच के भेदों को पहचान करने वाले सही विकल्प की निम्नलिखित में से पहचान कीजिए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी का option number three, A and B. A and B क्या है? ए एंड बी है, तीसरा ऑप्शन सही है इसमें, ठीक। पचास का तीसरा। और अगला हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित युग्म कौन से युग्म सही सुमेलित हैं? फिफ्टी वन, फिफ्टी वन को इसको मिलाना है, इसका ऑप्शन नंबर टू ये सही है। राजमिस्त्री, दिहाड़ी मजदूर से घरेलू काम, अनियमित मजदूर, सब्जी विक्रेता, स्वरोजगार और दुकान में सुपरवाइजर व्यवसायी से। हमारा अगला क्वेश्चन है फिफ्टी टू, ग्रामीण क्षेत्रों से शहरी क्षेत्रों में बढ़ते प्रवसन के परिणाम स्वरूप शहरों के औद्योगिक स्थलों के निकट स्लम क्षेत्रों में वृद्धि देखी गई है। इस प्रकार के प्रवसन के कारण क्या है? इसमें कई ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा सही है कौन सा नहीं। तो इसमें से option number one, fifty two, fifty two का ऑप्शन नंबर टू सही है। फिफ्टी टू का option number two A B C D. घटती हुई कृषि उत्पादकता, ग्रामीण क्षेत्रों में बढ़ती हुई कुशल कार्यबल की संख्या, शहरी क्षेत्रों के जीवन के स्तर में और ग्रामीण कामगार बाजार में विघटन। फिफ्टी टू में सभी सही हैं। अगला है फिफ्टी थ्री, निम्नलिखित में से किन सेवाओं को सार्वजनिक सेवाओं में सम्मिलित किया जा सकता है? Fifty three option number fifty three question number का ऑप्शन टू, फिफ्टी थ्री का ऑप्शन नंबर फ्रेंड्स फिफ्टी टू का ऑप्शन नंबर वन है, ए, बी और डी। मैंने मिस्टेक से बता दिया आपको, ए, बी और डी होगा फिफ्टी टू का ऑप्शन सही और फिफ्टी थ्री में ऑप्शन नंबर टू सही होगा। फिफ्टी थ्री का option number two, fifty fifty three का option number two, A, B, C, D, इसमें सभी शामिल हैं। फिफ्टी थ्री, ओके। अगला है हमारा निम्न फिफ्टी फोर क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित में से किन घटनाओं की पहचान अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति अत्याचार रोकथाम अधिनियम 1989 के उल्लंघन के रूप में की गई हैं? फिफ्टी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री सही है, A B C, A B C. अगला है फिफ्टी फाइव, निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान भारतीय न्यायिक व्यवस्था की स्वतंत्रता सुनिश्चित करते हैं? फिफ्टी फाइव का ऑप्शन नंबर टू सही है, ए बी सी डी, इसमें से सभी हैं। फिफ्टी फाइव का ए बी सी डी। अगला है फिफ्टी सिक्स, मध्याह्न भोजन योजना ने विद्यार्थियों में जातिगत पूर्वाग्रहों को कम करने में सहायता की है तथा सामाजिक न्याय को बढ़ावा दिया है। सही विकल्प द्वारा कथन को समझाइए। फिफ्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर टू सही है, ए बी सी डी। सभी जातियों के बच्चे साथ साथ खाते हैं। बी, कई स्थानों में दलित महिलाओं को खाना पकाने के लिए रखा गया है। स्कूल में गरीब बच्चों का प्रवेश लेना कई गुना बढ़ गया है, स्कूल छोड़ने की दरों में कमी आई है। फिफ्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर टू सब सही है इसमें। अगला है फिफ्टी सेवन, नीचे दिए गए कथन एक और बी खिलाफत आंदोलन के से संबंधित हैं, संदर्भ में है। ए क्या है, 1920 में अंग्रेजों ने तुर्की के सुल्तान पर बहुत सख्त संधियां थोप दी थीं। दूसरा है, भारतीय मुसलमान चाहते थे कि पुराने ओटोमन साम्राज्य में स्थित पवित्र मुस्लिम स्थानों पर खलीफा का नियंत्रण नहीं होना चाहिए था। फिफ्टी सेवन का ऑप्शन नंबर वन ए तो सही है, परंतु बी गलत है, ए सही है इसमें, ऑप्शन नंबर वन। नेक्स्ट है फिफ्टी एट, स्वतंत्र भारत के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन है, हमारा का, संविधान कानून की नज़र में सबको बराबर मानता है, लेकिन असल ज़िंदगी में कुछ भारतीय औरों के मुकाबले ज़्यादा बराबर हैं। कारण क्या है, भारतीय संविधान में तय किए गए आदर्शों को हम अभी तक साकार नहीं कर पाए हैं। फिफ्टी एट का ऑप्शन नंबर ए, ए और आर दोनों सही है, आर एक का सही व्याख्या है। अगला है अठारह सौ तिरासी में इल्बर्ट बिल के लागू करने पर विरोध हुआ क्योंकि। फिफ्टी नाइन का ऑप्शन नंबर फोर, फोर में क्या है, फोर में है बी और सी, बी और सी। अंग्रेजों ने इस बिल का विरोध किया क्योंकि अब भारतीय भी ब्रिटिश या यूरोपीय व्यक्तियों पर मुकदमा चला सकते थे। बिल ने अंग्रेज और भारतीय न्यायाधीशों के बीच समानता स्थापित करने का प्रयास किया गया। अगला है हमारा क्वेश्चन सिक्सटी नंबर, निम्नलिखित में से किसने कुरान की आयतों की पुनर्व्याख्या करने का और महिलाओं को भी शिक्षा का अधिकार मिलना चाहिए? ये कहा था मुमताज़ अली ने। ऑप्शन नंबर फोर सिक्सटी का। सिक्सटी वन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, इसमें सही विकल्प बताना है। सिक्सटी वन का ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। ए और बी दोनों सही हैं, बी ए का उदाहरण है, आप देख लीजिएगा। सिक्सटी टू, निम्न जातियों की दुर्दशा पर ज्योतिबा फुले, ज्योतिराव फुले की अठारह सौ तिहत्तर में आई किताब समर्पित है। सिक्सटी टू का ऑप्शन नंबर टू सही है। अमेरिका गृह युद्ध में दास प्रथा का विरोध करने वाले कार्यकर्ताओं का। अगला है सिक्सटी थ्री, मध्यकाल में जनजातीय समूहों के बारे में हमें बहुत कम जानकारी है, क्योंकि सिक्सटी थ्री का ऑप्शन नंबर थ्री, वे अलगाव में थे और एकांत में रहते थे। हमारा अगला प्रश्न है सिक्सटी फोर नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा महाजनपदों के नियमित रूप से कर वसूलने के संदर्भ में सही नहीं है? इसमें बताना है जो सही नहीं है। सिक्सटी फोर का ऑप्शन नंबर टू, ज़्यादातर फसलों पर कर उपज का एक बटे दो हिस्सा निर्धारित होता था, यही सही नहीं है। अगला है सिक्सटी फाइव, बारहवीं शताब्दी में प्रयुक्त प्रौद्योगिकी के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही हैं? पैंसठ का होगा option number three, option number A और बी दोनों ही सही हैं। मेहराबों का निर्माण अधिरचना के भार को स्थानांतरित करने के लिए किया जाता था और मेहराब का मध्य भाग आधारशिला कहा जाता था। अगला है सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन नंबर, खुदा की र-, की रचना के खाते में उनका ब्यौरा चूंकि मर्दों की सूची में नहीं आता, इसलिए इतनी शानदार खूबियों से भी उसे आखिर हासिल क्या हुआ? यह लेखांश तेरहवीं शताब्दी में किसके लिए लिखा गया था? तो ये लिखा गया है सिक्सटी सिक्स का ऑप्शन नंबर फोर रजिया के द्वारा। अगला है सिक्सटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा पूरा पाषाण स्थल में चूना पत्थर से बने औजार मिलते हैं? सिक्सटी सेवन का ऑप्शन नंबर फोर सही है, इनाम गांव। ये ब्रह्मगिरी भी हो सकता है, लेकिन इनाम गांव ज़्यादा करेक्ट है। देखते हैं बोर्ड में इसका क्या जवाब रहता है। अगला क्वेश्चन है सिक्सटी एट, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन करना है। सिक्सटी एट, सिक्सटी एट का ऑप्शन नंबर थ्री सही है, ए और आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या करता है। सिक्सटी नाइन, सोलहवीं शताब्दी तथा सत्रहवीं शताब्दी में यूरोपीय बाजारों में भारतीय कपड़ों की मांग में तेजी आने से भारत के बुनकरों में निम्नलिखित परिवर्तन आए। सिक्सटी नाइन क्वेश्चन नंबर का option number one, option number one A और डी, ए और डी। आधिकारिक लोगों ने कताई, धुलाई और रंगाई का धंधा अपना लिया। एजेंटों से पहले ही पेशगी लेकर काम करने की नई प्रणाली। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी नंबर, निम्नलिखित में से कौन सा कथन बुद्ध के उपदेशों के संबंध में सही है? तो इनका option number two A B C तीनों कथन इसमें सही है इनके।
अगला है हमारा सेवेंटी वन, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और विकल्प का चयन करना है। अभी कथन है और उसका तर्क है। सेवेंटी वन का ऑप्शन नंबर वन सही है, ए और आर दोनों सही है, आर ए की सही व्याख्या है। Seventy two seventy two Rosie ने एक महिला का पर्स के रूप में तत्, नहीं, रोजी ने एक महिला का नर्स के रूप में और पुरुष का अभियंता के रूप में चित्र बनाया। इसके पीछे का कारण पूछने पर उस, उसने उत्तर दिया। Seventy two question number seventy two seventy two का ऑप्शन नंबर फोर है, जेंडर रूढ़िबद्ध धारणा। अगला सेवेंटी थ्री, कक्षा सिक्स के कुछ विद्यार्थी प्रश्न करते हैं, यदि पृथ्वी सपाट नहीं है तो मानचित्र कैसे सब कुछ सपाट दिखाते हैं? इस संबंध को संबोधित, इस प्रश्न को संबोधित सर्वश्रेष्ठ मार्ग क्या होगा? सेवेंटी थ्री का ऑप्शन नंबर वन, सजीवता के साथ यह दिखाना कि कैसे मानचित्र और ग्लोब हमारी पृथ्वी से मिलते जुलते हैं। अगला क्वेश्चन है, इसमें भी कथन अभिकथन है, क्या है? सेवेंटी फोर सेवेंटी फोर, सामाजिक विज्ञान की प्रकृति साक्ष्य आधारित अनुभावित व सत्यापनीय है। कथन, इसका अध्ययन प्रायः एकल घटना में बहुल व्याख्यान की ओर ले जाता है। सेवेंटी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री, ए और बी दोनों सही है। सेवेंटी फोर का ऑप्शन नंबर थ्री। अगला है सेवेंटी फाइव, निम्नलिखित मूल्यांकन संबंधी प्रश्न पर विचार करना है। सेवेंटी फाइव का आप मैच करा लीजिएगा। सेवेंटी फाइव का ऑप्शन नंबर वन सही है। वन, साप्ताहिक बाजार में बिकने वाले सामान सस्ती दरों पर खरीदे जा सकते हैं, जबकि शॉपिंग मॉल में बिकने वाले सामान को केवल कुछ लोग ही वहन कर सकते हैं। Seventy five, seventy six, seventy six में लिखित मूल्यांकन संबंधी प्रश्न पर विचार करना है। लोकतंत्र में लोग किन किन तरीकों से भागीदारी कर सकते हैं? विद्यार्थियों द्वारा कुछ उत्तरों को नीचे दिया गया है। कौन सा उत्तर विद्यार्थी के प्रश्न को समझने और समावेशी विषय अनुकूल उत्तर देने की क्षमता का प्रदर्शन करता है? सेवेंटी सिक्स का ऑप्शन नंबर है फोर सही, मतदान, धरना, रैली, सामाजिक आंदोलन। सेवेंटी सेवन, सेवेंटी सेवन निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधियाँ बच्चों में समाज में महिलाओं के काम को लेकर आलोचनात्मक सोच विकसित करने में मदद करती हैं? सेवेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर सही है फोर, केवल सी। अब देख लीजिएगा क्या है, केवल सी। सेवेंटी एट, शासन व्यवस्था के विषय पर कक्षा लेते समय विद्यार्थी के सामाजिक जागरूकता और आलोचनात्मकता विचार कौशल दोनों विकसित करने के लिए निम्नलिखित में से किस प्रश्न को पूछा जा सकता है? सेवेंटी एट का ऑप्शन नंबर थ्री है। आपने यह देखा होगा कि वर्षा में जब भी बारिश होती है आपके घर के आसपास जल जमाव हो जाता है। आप अपने पड़ोसियों के साथ मिलकर इस समस्या का समाधान निकालने का फैसला करते हैं। स्थानीय राज्य या केंद्र में किस स्तर की शासन व्यवस्था के पास आप शिकायत करेंगे? हमारा अगला प्रश्न है सेवेंटी नाइन। सेवेंटी नाइन, एक शिक्षिका अपने पाठ्य योजना के लिए अपेक्षित उद्गम अधिगम उद्देश्य इस प्रकार लिखती है। विद्यार्थी साप्ताहिक बाजार की तुलना शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के साथ करने में सक्षम होंगे। इस उद्देश्य के लिए विद्यार्थियों को अपना डैश में भरना है, प्रदर्शित करने की आवश्यकता है। सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर फोर, समझ प्रदर्शित करने की आवश्यकता होगी। अगला है एट्टी, विद्यार्थियों की भारतीय संघवाद की समझ व सराहना की जाँच के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मूल्यांकन प्रश्न सर्वाधिक उपयुक्त है? अस्सी क्वेश्चन नंबर का ऑप्शन नंबर टू सही है। आपके विचार में क्या होता यदि हमारी राज्य और स्थानीय शासन व्यवस्था नहीं होती और सभी फैसले केंद्र से लिए जाते? अगला है एट्टी वन नंबर, विद्यार्थियों के तथ्यात्मक ज्ञान की जाँच के लिए किस तरह के प्रश्न पूछे जा सकते हैं? एट्टी वन का ऑप्शन नंबर फोर सही है, वर्गीकरणों एवं श्रेणियों का ज्ञान। अगला है एट्टी टू, मूल्यांकन संबंधी निम्नलिखित प्रश्न पर विचार करना है। एक लोकतांत्रिक देश को संविधान की जरूरत क्यों होती है? एट्टी टू का ऑप्शन नंबर थ्री सही है। विद्यार्थी ए संविधान उन नियमों को पेश करता है जो हमारे राजनीतिक नेताओं द्वारा सत्ता के दुरुपयोग से रक्षा करते हैं। अगला है eighty three question number eighty three, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए तथा सही विकल्प का चयन कीजिए। अभी कथन है और एटी थ्री का आंसर मैं बता देती हूँ वन। इसमें इतना लिखा, इतना ज़्यादा डिटेल में विस्तृत है, पढ़ते पढ़ते तो हालत ही ख़राब हो गई। एटी थ्री का वन, ए सही है और आर गलत है इसमें। अगला है क्वेश्चन एट्टी फोर, विद्यार्थियों को भारत की चुनाव प्रक्रिया के बारे में सुपरिचित कराने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षा शास्त्रीय विधि श्रेष्ठ होगी? एटी फोर का आंसर होगा वन, विद्यार्थी को उनके पड़ोस में चुनाव संबंधी सर्वे करने के लिए कहना। अगला है एट्टी फाइव क्वेश्चन, आदिवासियों तथा चल पशुचारियों के जीवन के प्रति विद्यार्थियों को संवेदनशील बनाने हेतु सर्वश्रेष्ठ संभव अभ्यास क्या होगा? एट्टी फाइव का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, आदिवासी एवं चलवासी पशुओं पर सामूहिक चर्चा करना। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? एटी सिक्स, एटी सिक्स विद्यार्थियों द्वारा जल के इस्तेमाल पर सामूहिक चर्चा करते समय शिक्षक को श्याम पट का इस्तेमाल निम्नलिखित में से किस तरह करना चाहिए? एटी सिक्स का ऑप्शन नंबर वन सही होगा, संकल्पनाओं, विषय वस्तुओं एवं मुद्दों के आधार पर प्रतिक्रियाओं को व्यवस्थित करना। अगला क्वेश्चन है एटी सेवन, एटी सेवन आपराधिक न्याय प्रणाली का पाठ खत्म होने पर। एटी सेवन का ऑप्शन आंसर बता देते हैं। एटी सेवन इसमें ऑप्शन नंबर थ्री केवल एक सही है, उद्देश्य को पूरा करता है। और अगला है eighty nine, eighty eight, sorry eighty eight, उष्णकटिबंधीय की संकल्पना को समझने के लिए एक बच्चे को निम्नलिखित संकल्पनाओं ए और डी में से किन की प्राथमिक जानकारी होनी चाहिए? तो उसे इसमें से सब चीज़ों की जानकारी होनी चाहिए। एटी एट का <clears throat> नहीं, मतलब option number B, A B, A B D, इसकी जानकारी होनी चाहिए। देशांतर, ग्लोब, अक्षांश।
अगला है एट्टी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सामाजिक विज्ञान के संदर्भ में भ्रांत धारणाएँ हैं? एट्टी नाइन का option number one, A B C, A B C. यह एक गैर उपयोगी विषय है। प्राकृतिक विज्ञान सामाजिक विज्ञान से श्रेष्ठ है। यह अतिशय तथ्यों को रटने पर पुरस्कृत करता है। अगला है नाइन्टी, निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चयन करना है। इसमें नब्बे नंबर का क्वेश्चन है, इसका होगा ऑप्शन नंबर वन, ए सही है, ये भी कथन सही है, तर्क गलत है। तो फ्रेंड्स ये था सोशल स्टडी का CTET paper 2, इसका सॉल्व्ड आंसर। कोशिश यही रही है कि आपको बिल्कुल सही एक्यूरेट आंसर दिया जाए। आप अपने आंसर मैच करा लीजिए और देखिए आपने कितने नंबर स्कोर किए हैं। और अभी हम लोग तो ऑफिशियल आंसर की का वेट करेंगे कि कौन से प्रश्न के क्या आंसर रहे हैं। चलिए, धन्यवाद।